So hello everyone, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम BCom फोर्थ SEMESTER का एक सब्जेक्ट जो हमारा accounting and finance contemporary issues in accounting है, जो ऑनर्स का एक सब्जेक्ट है, उसका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर बेस्ड है और उसके आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं बिकॉज वो मल्टीपल टाइम एग्जाम में रिपीट हुआ है। ठीक है, तो ज-, अगर थोड़ी सी आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाए, हमने क्या है ये सीरीज़ को स्टार्ट किया है इस सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स को, जिसमें हम क्या है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स को करेंगे। अगर आपने अभी तक नहीं चेक किया तो प्लेलिस्ट बन चुकी है, आप वहाँ पर जाके और भी क्वेश्चन आंसर्स हैं आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं for this PDF and updates. तो जैसे कि मैंने बताया कि ये जो सब्जेक्ट है इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हम कर रहे हैं, ठीक है, ये BCom फोर्थ SEMESTER में आता है। और अगर जो हमारा क्वेश्चन है, जैसे कि क्वेश्चन हमारा ये है, अगर ये क्वेश्चन किसी और सब्जेक्ट से बनता है तो उसके लिए भी क्या है, ये रेलिवेंट वीडियो है। तो आपको क्या करना है, आपको सिर्फ लाइक कर देना है, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक करना है, शेयर भी करना है और सब्सक्राइब नहीं किया तो वो तो कर ही लीजिएगा, ठीक है। और दूसरी चीज़ कि जो प्लेलिस्ट है उसको सेव कर लीजिएगा, या फिर क्या है जो इसका नोटिफिकेशन बटन होता है वो ऑन कर दीजिएगा, बिकॉज जो जो वीडियोस आएंगी आपसे रिलेटेड जो सब्जेक्ट है, ये जो रिलेटेड सब्जेक्ट है, इसके अकॉर्डिंग जो, अ, क्वेश्चन आंसर्स आएंगे तो आप क्या है वो देख सको, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं monetary working capital adjustment in price level accounting. तो कह रहे हैं कि Monetary Working Capital Adjustment क्या होती है Price Level Accounting में, वो आपको बतानी है। तो कह रहे हैं कि जो Monetary Working Capital Adjustment है Price Level Accounting में, इसका क्या मतलब है, it refers to a process. तो ये क्या है, एक प्रोसेस है जिसमें हम एडजस्ट करते हैं मॉनेटरी आइटम को। किसकी मॉनेटरी आइटम को, जो कंपनी की Working Capital है, ठीक है। तो जो Working Capital है उसकी जितनी भी मॉनेटरी आइटम्स है उनको क्या है हमने एडजस्ट करना है, ठीक है, ताकि रिफ्लेक्ट हो जो भी चेंजेस आए हैं प्राइस लेवल में, ठीक है। प्राइस लेवल के लिए जो भी मतलब प्राइस लेवल से जो भी चेंजेस आए हैं, क्यों, क्यों आते हैं चेंजेस, बिकॉज इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन के कारण, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं, द एडजस्टमेंट एम, क्यों कर रहे हैं हम एडजस्टमेंट, ताकि हम प्रोवाइड कर सके एक मोर एक्यूरेट और रियलिस्टिक फाइनेंशियल पिक्चर अपने Accounting की, बाय Accounting द इफेक्ट। जो भी हम जैसे प्राइस में जो भी प्राइस लेवल में जो भी चेंज आया due to inflation and deflation, वो सारा का सारा क्या एडजस्ट करने के बाद क्या हम एक एक्यूरेट पिक्चर दिखा सके, रियलिस्टिक फाइनेंशियल पिक्चर दिखा सके, ठीक है, कंपनी के फाइनेंशियल पोजीशन की और परफॉर्मेंस की। तो एक बार मैं इसको क्या है और, अ, ब्रीफ में आपको बता देती हूँ। तो बेसिकली फर्स्टली आपको ये याद रखना है कि ये प्रोसेस है जिसमें हम एडजस्ट करते हैं मॉनेटरी आइटम्स को कंपनी की Working Capital, जो भी Working Capital में होती है मॉनेटरी आइटम्स की। क्यों? क्योंकि भाई हमें रिफ्लेक्ट करना है, हमें दिखाना है कि भाई चेंजेस आए हैं प्राइस लेवल में, ठीक है, चेंजेस इन प्राइस लेवल। क्यों? क्योंकि भाई इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन होती है, ठीक है। तो हमें क्या है Working Capital, अम, ये कह सकते हैं मॉनेटरी आइटम्स जो भी हैं इन कंपनीज Working Capital में, to reflect changes in price level due to inflation और डिफ्लेशन। तो सीधी सी बात बताऊं, इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन से जो भी चेंजेस आए हैं, ठीक है, उस अकॉर्डिंग क्या है हमें क्या है एडजस्ट करना है मॉनेटरी आइटम्स को, ताकि हम लोगों को क्या दिखा सके, अ, फाइनेंशियल पिक्चर क्लियर एक्यूरेट, ठीक है। तो अब की कंसेप्ट देख लेते हैं हम इसमें। तो सबसे पहले यहाँ पे आया Working Capital. तो यहाँ पे देख लेते हैं Working Capital का कंसेप्ट। तो कह रहे हैं कि Working Capital में क्या होता है, करंट एसेट आते हैं एंड करंट लाइबिलिटी आती है, है ना। तो क्या कह रहे हैं, देयर आर एसेट्स जैसे कि that are expected to be converted into cash within a year. तो एक साल के अंदर क्या है हम जो एसेट्स को क्या है कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं हम, करंट एसेट्स बोलते हैं ना। तो देयर आर द एसेट्स, ऐसे एसेट्स जो क्या है एक्सपेक्टेड होते हैं कि कन्वर्ट करेंगे हम इनको कैश में, ठीक है, एक साल के अंदर विद इन अ ईयर, तो उसे हम क्या बोलते हैं करंट एसेट्स। जैसे कि इन्वेंट्री हो गया, रिसीवेबल हो गया एंड कैश हो गया। अब करंट लाइबिलिटी, तो क्या कह रहे हैं, ये वो ऑब्लिगेशंस होती है जो क्या है ड्यू हैं एक साल के अंदर अंदर हमारे कंपनी के ऊपर, ठीक है, जो क्या उनको पेबल करनी है, ठीक है। एंड शॉर्ट टर्म डेट हो गए, जैसे जैसे पेबल्स हो गए, ये सब, ठीक है। फिर होता है Working Capital. Working Capital क्या है, इन दोनों का डिफरेंस है। तो difference between current asset and current liability क्या होती है हमारी Working Capital. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन में हमारा सबसे पहले तो क्या आया था कि Working Capital का कंसेप्ट आया था ना, तो अभी हम देखते हैं Working Capital हमने देख लिया क्या होता है। अब हम देखते हैं प्राइस लेवल चेंज, ये टर्म भी आई है प्राइस लेवल चेंज। तो प्राइस लेवल चेंज क्या होता है, तो कह रहे हैं प्राइस लेवल चेंजेस आते हैं इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन के कारण। तो जैसे इन्फ्लेशन क्या हो गई कि इंक्रीज हुआ है in the general price level में, ठीक है, जो कि कहीं ना कहीं डिक्रीज कर देता है परचेजिंग पावर ऑफ मनी, ठीक है। और डिफ्लेशन क्या होता है, डिक्रीज हुआ है हमारा क्या जनरल प्राइस लेवल में, जो कि इंक्रीज कर देता है हमारी परचेजिंग पावर ऑफ मनी को, ठीक है। फिर monetary working capital adjustment process, अब हम देख लेते हैं monetary working capital adjustment process क्या होती है। तो सबसे पहले हमें आइडेंटिफाई करनी होती है कि कौन कौन सी मॉनेटरी आइटम्स है, ठीक है। तो जैसे मॉनेटरी एसेट हो गया, cash, receivable and other items जो क्या है that are fixed in nominal term. Next है मॉनेटरी लाइबिलिटी, जैसे पेबल हो गए, शॉर्ट टर्म डेट हो गए एंड जो अदर ऑब्लिगेशन है जो कि फिक्स्ड है इन अ नॉमिनल टर्म, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपके मॉनेटरी आइटम्स हो गए। आपको सबसे पहले क्या करना है, आइडेंटिफाई कर लेना है आपके मॉनेटरी आइटम्स को, जैसे कि monetary assets and monetary liabilities. फिर आपको कैलकुलेट करना है एडजस्टमेंट्स, ठीक है। तो क्या कह रहे हैं कि डिटरमाइन करना है कि कितना रेट ऑफ इन्फ्लेशन या डिफ्लेशन है ओवर द पीरियड. जैसे बोल रहे हैं कि एडजस्ट करना है मॉनेटरी आइटम्स को जो भी आपके Working Capital में है, ताकि रिफ्लेक्ट हो जो भी चेंजेस आए हैं प्राइस लेवल में। दिस कैन इन्वॉल्व, इसमें क्या हो सकता है, जैसे रिवैल्यू कर रहे हो आप अपने आइटम्स को, ठीक है, किसके बेस पे, based on general price index हो गया या फिर स्पेसिफिक प्राइस इंडेक्स हो गया, जो भी रेलिवेंट है कंपनी के ऑपरेशन के लिए, ठीक है, index to the company's operation, जो भी प्राइस इंडेक्स रेलिवेंट है कंपनी के ऑपरेशंस के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है पर्पस एंड बेनिफिट, क्या है इसका पर्पस और बेनिफिट। कह रहे हैं कि इससे सबसे पहले तो ना एक्यूरेट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग हो जाती है, ठीक है। हम एडजस्ट करते हैं चेंजेस, जो भी चेंजेस आए प्राइस लेवल में, ठीक है। इससे क्या होता है कि हेल्प होता है कि हम प्रेजेंट कर सकते हैं एक्यूरेट पिक्चर कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ की और परफॉर्मेंस की, ठीक है। नेक्स्ट है, इससे कहीं ना कहीं अवॉइड होती है ओवर स्टेटमेंट और अंडर स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉसेस, ठीक है, जो कहीं ना कहीं क्या है that can occur due to, जो कि किसके कारण हो जाते हैं, इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन के कारण। फिर कह रहे हैं कंपैरिजन ओवर द टाइम, हम इसमें कंपैरिजन भी कर सकते हैं, जैसे कि अलाउ करता है ये मीनिंगफुल कंपैरिजन हम कर सकते हैं अपनी Financial Statements की over different periods by reviewing the distortion caused by जो भी चेंजेस आए हैं मतलब प्राइस लेवल के कारण, ठीक है, क्यों, क्योंकि हमने क्या है उनको वो चेंजेस को कंसीडर किया है। नेक्स्ट है बेटर डिसीजन मेकिंग, ऑब्वियसली बात है ये प्रोवाइड करता है Management को एंड इन्वेस्टर्स को कि मोर रिलायबल इन्फॉर्मेशन देता है, मोर रिलायबल डेटा देता है, डिसीजन मेकिंग में फिर हेल्प हो जाती है, स्ट्रेटजिक प्लानिंग में भी हेल्प हो जाती है और परफॉर्मेंस की इवैल्यूएशन करने में भी क्या हो जाती है, हेल्प हो जाती है। एग्जाम्पल देख लेते हैं, एग्जाम्पल क्या है आपको और क्लियर हो जाएगा। ये एक बेसिक एग्जाम्पल है, ठीक है। तो क्या कह रहे हैं कि अज्यूम करो एक कंपनी है, ठीक है, उसकी Working Capital आइटम्स ये है, कैश हो गया, रिसीवेबल हो गया, पेबल हो गया। तो हम यहाँ पे ये ten thousand, twenty thousand, fifty thousand. अब क्या है, इन्फ्लेशन रेट कितना है, टेन परसेंट है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कैसे करेंगे। तो विदाउट एडजस्टमेंट तो अगर working capital आप निकाल रहे हो तो आपको क्या है, करंट एसेट में से माइनस करना है करंट लाइबिलिटी। तो यहाँ पे करंट एसेट क्या है, कैश हो गया हमारा और रिसीवेबल हो गया, इनको प्लस कर लोगे और इसमें से माइनस कर लोगे पेबल्स को फिफ्टीन थाउजेंड, है ना। तो ये हमारा आ जाएगा कितना, आपका फिफ्टीन थाउजेंड आ रहा है working capital according to without adjustment, without adjustment, है ना। अब हम देख लेते हैं विद एडजस्टमेंट क्या होगा। तो कह रहे हैं सबसे पहले तो एडजस्ट करो कैश को, ठीक है। तो टेन थाउजेंड था तो cash is already in monetary term, तो कैश क्या है, एक मॉनेटरी टर्म में है, तो अब क्या करोगे, इसमें एडजस्टमेंट करने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। Term and does not need adjustment. अब एडजस्टेड रिसीवेबल, अब क्या है एडजस्टेड रिसीवेबल में क्या कह रहे हैं, ट्वेंटी थाउजेंड है, है ना। तो अब जो ट्वेंटी थाउजेंड है उसमें क्या करोगे आप, इन्फ्लेशन रेट को कंसीडर करोगे। तो यहाँ पे इन्होंने क्या है, इसको इन्फ्लेशन रेट को कंसीडर किया और फिर क्या बोला है कि एक्चुअल में देखें तो क्या हो गया, reduce the nominal value to reflect the lower purchasing power. इससे क्या रिड्यूस हुई है नॉमिनल वैल्यू, जिससे हमें ये पता लग रहा है कि लो हुई है परचेजिंग पावर, ठीक है। फिर है एडजस्टेड पेबल, जो हमारे पेबल थे उसको भी हमें क्या है इन्फ्लेशन रेट के अकॉर्डिंग देखना है। तो इसमें क्या है, ये भी कंसिडर किया हमने डिवाइड करके, तो इसमें भी रिड्यूस हुई है हमारी नॉमिनल वैल्यू, रिफ्लेक्ट कर रही है लोअर परचेजिंग पावर को। अब हम देखेंगे एडजस्टेड working capital कितनी आ रही है। तो देखो हमें क्या करना है, जो हमारे एसेट्स हैं उसमें से माइनस करनी है लाइबिलिटी, करंट एसेट में से करंट लाइबिलिटी। तो करंट एसेट में टेन, टेन थाउजेंड तो हम कैश लेंगे, कैश के ऑलरेडी हमारी मॉनेटरी टर्म में होता है इन्फ्लेशन रेट, मतलब इन्फ्लेशन जो आज का दस हज़ार है ना, तो आज का ही दस हज़ार है वो, है ना। तो वो टेन थाउजेंड ले लिया उन्होंने, प्लस जो आ, हमारे और करंट एसेट में और क्या आते हैं हमारे रिसीवेबल, तो वो कर लिया। अब कौन सा लेंगे, एडजस्टेड वाला लेंगे, ठीक है। उसमें से माइनस कर दिया कौन से, पेबल्स, तो पेबल्स माइनस कर दिया। तो अब क्या आ रहा है, ये हमारा फोर्टीन थाउजेंड समथिंग आ रहा है, है ना। तो देखो पहले क्या आ रहा था हमारा फिफ्टीन थाउजेंड और ये क्या आ रहा है फोर्टीन थाउजेंड समथिंग, ठीक है। तो यहाँ से हमें पता लग रहा है कि हाँ हमने क्या है यहाँ पे जो चेंजेस होते हैं वो क्या है कंसीडर किए हैं। तो अब हम कंक्लूजन देखें तो क्या बोल रहे हैं कि कह रहे हैं monetary working capital adjustment in price level accounting ensure करता है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो रिफ्लेक्ट करे ट्रू इकोनॉमिक रियलिटी क्या है। इसमें हम Accounting करते हैं इन्फ्लेशन डिफ्लेशन की, ठीक है, एडजस्टमेंट करते हैं जो कि इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। इससे मेंटेन रहती है हमारी इंटीग्रिटी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की, ये अलाउ करता है बेटर कंपेरिजन में ओवर द टाइम, एंड ये क्या है हमें हेल्प करता है कि हम इन्फॉर्म्ड डिसीजन मेकिंग ले सकें क्योंकि हमारे पास क्या है डेटा है। तो अब हम इसको एक बार ना रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमने देखा था व्हाट इज working capital, तो हमने देखा था working capital क्या होती है, करंट एसेट में से अगर हम माइनस कर देते हैं करंट लाइबिलिटी को तो हमारी वो working capital आ जाती है। फिर करंट एसेट में हमने देखा कैश हो गया, है ना, रिसीवेबल हो गया। फिर हमने करंट लाइबिलिटी में भी एग्जाम्पल देखे थे कि पेबल्स हो गए, शॉर्ट टर्म डेट हो गए, ठीक है। फिर हमने देख लिया मतलब पेबल्स पढ़े थे हमने, ठीक है, और शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी हो गया जो एक साल के अंदर होता आपको पे करनी होती है, ऑब्लिगेशन होती है, ठीक है। फिर है what is price level accounting, फिर हमने देखा Price Level Accounting क्या होती है। फिर उन्होंने क्या बोला था, जो Price Level Accounting होती है ये क्या होता है, एक ऐसा तरीका होता है जिसमें हम एडजस्ट करते हैं जो भी हमारे the numbers in the financial statements, जो भी हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में नंबर्स हैं उनको क्या करते हैं हम, इन्फ्लेशन जो राइज प्राइस हो गया या फिर डिफ्लेशन जो फॉल प्राइस हो गया उस अकॉर्डिंग क्या है एडजस्ट करते हैं, ठीक है। ये हमारी हेल्प करता है कि रियल वैल्यू ऑफ मनी देखने में। फिर हमने यहाँ देखा था कि what is monetary working capital adjustment, जो क्वेश्चन था हमारा, तो ये क्या था, इसमें क्या है हम एडजस्ट, वो क्या कह सकते हैं, एडजस्ट करते हैं, अपडेट करते हैं, ठीक है।
दिस एडजस्टमेंट अपडेट, ये क्या होती है, अपडेट करती है वैल्यू ऑफ मनी को जो भी रिलेटेड है आइटम इन working capital, ताकि रिफ्लेक्ट हो सके जो भी चेंजेस आए हैं price in price due to the inflation और डिफ्लेशन। तो प्राइजेस में जो भी चेंज आए हैं इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन के कारण, ये इंश्योर करता है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो मोर एक्यूरेट और रियलिस्टिक क्या है शो करे डेटा। फिर why do we need this, क्यों ज़रूरत है इसकी, तो हमने देखा भाई एक्यूरेट करती है फाइनेंशियल हेल्थ, ये क्या है हमें कहीं ना कहीं मतलब एक्यूरेट फाइनेंशियल हेल्थ बताती है, कंसिस्टेंट कंपैरिजन कर सकते हैं हम इसमें, एंड इन्फॉर्म decision-making हम इसमें ले सकते हैं। हाउ डज इट वर्क, कैसे ये इसने काम किया था, तो हमने प्रोसेस देखी थी कि सबसे पहले तो आपको मॉनेटरी आइटम्स को आइडेंटिफाई करना है, है ना, उसके बाद क्या है फिर एडजस्ट करना है इन्फ्लेशन डिफ्लेशन, जैसे कि यहाँ टेन परसेंट रेट दिया था हमें ऊपर एग्जांपल में, तो ये दोबारा से वही एग्जांपल है जो हमने डिटेल में समझ लिया, ठीक है, तो इससे हमें पता लग जाता है। फिर है कंक्लूजन, कंक्लूजन देखें तो क्या बोल रहा है कि जो Monetary Working Capital adjustment है ये इंश्योर करती है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो रिफ्लेक्ट करे रियल वैल्यू ऑफ मनी की आफ्टर Accounting. इसमें हम आफ्टर अकाउंट सारा का सारा Accounting कर लेते हैं पहले इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन की, ये प्रोवाइड करता है मोर एक्यूरेट फाइनेंशियल पिक्चर एक बिजनेस की, ठीक है। तो ये था हमारा पूरा का पूरा क्वेश्चन, होप आपको पूरा कंसेप्ट समझ आया। अगर वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा, लाइक भी करिएगा। Thank you for watching this video.